हलो इपरिवरन एसके मेकेनिकल टेक में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में फायर फाइटिंग ड्राइंग में जो सिंबल्स दिया रहता है वो हम जानेंगे जिसको देखकर आसानी से फायर फाइटिंग ड्राइंग को पड़ सकते हैं तो चलिए fire fighting legend के बारे में जानते हैं जो drawing के right side में दिया रहता है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं fire fighting legend के बारे में यहाँ पर यह symbol जो बना हुआ है FFC है fire host cabinet और 우 नीचे में pipe कर दिया है A, B, C और करके जो A hundred fire hydrant pipe है और जो B भी है यहाँ पर B जो दिखाया हुआ है 150 डाया का fire sprinkler pipe और उसके बाद से C जो है 65 का drain pipe है और यहाँ पे नीचे में देखेंगे तो color के हिसाब से pipe को दिखाया गया जो color पाचान करके drying में भी हम देख सकते हैं कौन सा pipe कितने का है जिसे यहाँ पे red color 100 डाया का fire hydrant pipe उसके बाद से orange color दिखाया हुआ है जो 150 डाया का fire hydrant pipe है और जो black color का है 65 डाया का drain pipe दिखाया हुआ है और यहाँ पे देखेंगे तो यह pink color का है sprinkler branch pipe है और यहाँ पे dart करके दिया है gap करके दिया है external fire ringman pipe है और जो blue है domestic water riser pipe है DWR करते हैं इसे और यहाँ पे देखेंगे जो BFV यह जो symbol बना हुआ है butterfly wall है और यह अनर भी non return wall भी से करते हैं और यहाँ पे wall wall का symbol जो बना हुआ है जो drawing में दिखाया रहता है जिसको हम देख करके आसानी से समझ सकते हैं यह है ARV air release wall जब हम riser डालते हैं तो उसके टाप पे air release wall लगता है या pump रूप में air vessel tank होता है उसमें भी ARV लगा हुआ रहता है air release wall और यह stanner है जिसे हम Y stanner भी बोलते हैं और नीचे में दिया है landing wall यह landing wall का symbol बनाया हुआ है यह जो symbol है PG pressure gas और यह जो symbol बनाया हुआ है AM AFE modular type hiring t-gooser है और उसके नीचे में जो यह symbol दिख रहा है ABC 4 kg type of firing t-gooser और जो यह है यह भी ABC है 6 kg type of firing t-gooser है और यहाँ पे देखेंगे CO2 4.5 kg CO2 type firing t-gooser और यहाँ पे फोम है यह फोम का symbol बनाया हुआ है जो 9 liters mechanical foam type firing t-gooser है और जो यह P के अकार में बनाया हुआ है यह booster pump है जो टेरिस पे लगता है 450 lpm का है B-O-F-E bottom of fire pipe और E-F-E-A-A-C यह जो symbol है external fire hydrant यहाँ पे देखेंगे जो यह symbol बनाया हुआ है 4-way fire brigade inlet connection है यहाँ पे जो देख सकते है 2-way drought connection है और last में fire bucket का symbol है थैंक्स पार वाचिंग इस वीडियो अगर जो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए यहाँ बनाया हुआ है